यूट्यूब चैनल PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अपनी तैयारी करें CTET की, अब हम तैयारी अपनी डेली कर रहे हैं। एक चैप्टर आपको साइंस का करवाया जाता है, डेली आपका एक चैप्टर होता है। क्लास छठी की क्लास नंबर जो हमारी सिक्स्थ है उसके एनसीईआरटी की साइंस के हम एक एक चैप्टर डेली कर रहे हैं। हम जो चैप्टर डिस्कस कर चुके हैं, नौ चैप्टर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज जो हमारा चैप्टर है दसवां चैप्टर है। चैप्टर नंबर कौन सा है? दसवां चैप्टर है। दसवां यानी दसवां चैप्टर है जिससे हमें गति एवं दूरियों का मापन हम देखेंगे। जो बच्चे एक तो चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि एनसीईआरटी की जो समरी है वो चैनल पर आपको पहली बार यानी यूट्यूब पर पहली बार आपको करवाई जा रही है विद समरी CTET के पेपर के लिए। चलिए अब अपने चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर क्या बोलता है हमारा, चलिए ये हमारा देखिए चैप्टर नंबर कौन सा है, टेन है। दसवां चैप्टर हमारा है जिसमें हम गति और दूरियों का मापन करेंगे। तो गति और दूरियों का मापन हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। नौ चैप्टर आपको ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं, ऑलरेडी आपने जो समरी है वो कर लिया। हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चन जहाँ से पूछ सकते हैं इंपॉर्टेंट जो है वही टॉपिक हम अपना जो पॉइंट है वो कर रहे हैं। एक एक पॉइंट आपको समझाया जा रहा है विद फिगर, यानी फिगर भी आपको साथ साथ उसकी समझाई जा रही है, दिखाई जा रही है। उसके साथ साथ आप अपनी जो तैयारी है वो कंटिन्यू अपनी करते रहिए। चलिए छठी से सिक्स टू एट जो है आपकी साइंस जो है वो पूरे हम पढ़ेंगे। ये हमारा गति और दूरियों का मापन है चैप्टर टेन। चलिए अब हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। पहला जो पहला पॉइंट हमारा आता है इसमें गति, इसमें क्या है, कक्षा के सभी बच्चों के बीच ग्रीष्म अवकाश में भ्रमण किए गए स्थानों के बारे में सामान्य चर्चा हो रही थी। तो जो गति और दूरियों का मापन है, इसमें जो कक्षा है हमारी जो क्लासरूम होते हैं उसमें सभी बच्चे हैं। तो जो ग्रीष्म यानी जो समर वैकेशन आपके होता है, ग्रीष्म अवकाश कौन सा होता है, जो आपका समर वैकेशन होता है, जो आपका मई टिल जो मई आपका फिफ्टीन मई या ट्वेंटी मई के बाद आपकी छुट्टी पड़ती है, और जून पूरा जो जून होता है उसमें आपकी छुट्टी रहती है। तो जो समर वैकेशन होती है उसी की इसमें बात की गई है कि समर वैकेशन का जो भ्रमण है, जो घूमने का, तो कौन कौन से स्थान के बारे में चर्चा हो रही थी। तो वो कौन कौन से स्थान है, कैसे स्थान है, उसके बारे में देखते हैं। ऑप्शन कोई जैसे हम हैं, आप सभी हो, आप सभी क्या समर वैकेशन में क्या करते थे, समर वैकेशन में अपने जो घर है यानी अपने नाना के यहाँ जाते थे, बुआ के यहाँ पर जाते थे, कोई कोई यानी दूर अपना जो कहीं और घूमने चले जाते थे। तो इसे मामा फूफी जो है ना, नाना नानी के यहाँ पर ज़्यादा जाते थे बच्चे, और बुआ बुआ के यहाँ पर ज़्यादा बच्चे अपने जाते थे। तो घूमने के लिए समर वैकेशन जो हमारा फोर्टी फाइव डेज़ का होता है, तो इसमें फोर्टी फाइव यानी फोर्टी से फोर्टी फाइव डेज़ का जो हमारा समर वैकेशन होता है, जिसमें हम जो है घूमने जाते हैं। गर्मियों की छुट्टी, गर्मियों की छुट्टी में हम जो घूमने जाते हैं तो उसी के बारे में यहाँ बात की गई है। चलिए पहला पॉइंट है, एक बच्चा अपने पैतृक गांव पहले रेलगाड़ी, फिर बस और अंत में बैलगाड़ी का उपयोग करके गया था। तो जो एक बच्चा था वो कहाँ पर गया, जो पैतृक गांव यानी जो उसके पिता का गांव है, पैतृक गांव के अनुसार जहाँ पर उसके पिता रहते थे, तो उस गांव में वो जाता है। तो पहले वो किसका यूज़ करता है, जो रेलगाड़ी है, जो ट्रेन है, उसका यूज़ करता है। उसके बाद वो बस में जाता है, फिर अंत में जो बैलगाड़ी होती है तो बैलगाड़ी का वो उपयोग करके गया था। दूसरा है, दूसरा बच्चा कहता है एक विद्यार्थी ने वायुयान से यात्रा की। तो एक विद्यार्थी ने कैसे, जो आपका एरोप्लेन है उससे उसने यात्रा की। अगर अन्य विद्यार्थी ने अवकाश के अनेक दिन अपने चाचा जी ओ की नाव में सैर करके मछली पकड़ने में व्यतीत की। और जो एक दूसरा बच्चा था उसने जो समर वैकेशन थी, जो छुट्टियों के दिन थे, उनमें अपने जो उनका चाचा था यानी पापा का जो भाई होता है, अंकल जो होता है, उन्हीं के वहाँ पर वे गए। जो उनकी नाव थी उसी में सैर करके उन्होंने मछली पकड़ना, यानी मछली वाले जो होते हैं मछली पकड़ते हैं, तो मछली पकड़ने में उसने अपना जो समर वैकेशन है वो व्यतीत किया है, बिताया है। अगला पॉइंट है, इसके पश्चात अध्यापक ने विद्यार्थियों से समाचार पत्र के उन लेखों को पढ़ने के लिए कहा जिनमें उन छोटे पहियों वाले वाहनों के बारे में वर्णन है जो मंगल ग्रह की धरती पर चले थे। तो इसके पश्चात जो विद्यार्थी है, जो टीचर था, उन्होंने जो स्टूडेंट थे, जो विद्यार्थी थे, उनसे जो न्यूज़पेपर होता है, समाचार पत्र है, उनके जो लेखक है, लेख यानी जो उनमें लेख पढ़ा है उन्हें पढ़ने के लिए कहा। जो उसमें आता है समाचार पत्र में जो न्यूज़ थी उसे पढ़ने के लिए कहा, जिनमें जो छोटे छोटे पहिया और वाहनों के बारे में डिस्कशन किया गया है, बताया गया है, जो कहाँ पर जो मंगल ग्रह है उसकी जो धरती है उस पर चले थे और प्रयोग भी किए। इन वाहनों को मंगल तक ले जाने का कार्य अंतरिक्ष यान द्वारा किया गया था। तो इन वाहनों का यानी मंगल ग्रह तक ले जाने के लिए जो कार्य था वो किसने किया था, अंतरिक्ष यान ने किया था। चलिए तो आपकी होगी, यानी सिंपली हम बात कर ले तो समर वैकेशन की बात होगी कि छुट्टियों के दिन में कैसे कैसे हम कहाँ कहाँ घूमने गए थे उसके बारे में, यानी विद्यार्थी जो है वो अपने टीचर से, अपने सर से या मैडम से बात कर रहे थे। अगला है नेक्स्ट, अब हमारा जो मेन पॉइंट है वो है यातायात की कहानी। तो यहाँ से हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है, यातायात की कहानी। तो यातायात की कहानी, जैसे आप ट्रैवलिंग करते हो, जैसे आप ट्रैवलिंग करते हो, कहीं घूमने जा रहे हो, तो उसे क्या कहते हैं, यातायात की जो स्टोरी होती है, यातायात की कहानी के बारे में इसमें बोला गया है। तो यातायात की कहानी में पहला पॉइंट आता है, प्राचीन काल में लोगों के पास यातायात के कोई साधन नहीं थे। जब एशियन टाइम था, यानी पुराने समय की इसमें बात की गई है, जिसमें जो लोग थे, जो पर्सन थे, जो व्यक्ति रहते थे, तो उस टाइम पर यातायात यानी ट्रैवलिंग करने का कोई साधन नहीं था। ट्रैवलिंग जो करते थे उसका जो साधन था वो नहीं था। वे पैदल चलते थे। वे कैसे चलते थे, यानी जैसे आप वॉक करते हो, अब आप वॉक करने जाते हो तो उसी तरह वो वॉक करके यानी पैदल पैदल जाते थे। वॉक करके यानी सिंपली वो पैदल चल कर जाते थे तथा अपना सामान अपनी पीठ पर लाद कर ले जाते थे। जैसे आप स्कूल में बैग लेके जाते थे तो उसी तरह वो जो अपना सामान है वो अपनी कमर पर बांध कर जाते थे, अपनी पीठ पर लाद कर ले जाते थे।
बाद में मानव यातायात के लिए पशुओं का उपयोग करने लगे। बाद में क्या हुआ, फिर जैसे जैसे समय बीतता गया उसके बाद कुछ टाइम बाद जो मानव था वो यातायात के लिए जो पशु है, जो एनिमल्स हम जिसका जैसे गाय हो गया, भैंस हो गया, जिसका हम दूध पीते हैं, तो इसी तरह जो पशुओं का वो क्या करने लगे, उपयोग करने लगे बैलों का। तो पशुओं का जब वो उपयोग करने लगे बैलों का, यानी एनिमल जो हमारी गाय है, भैंस है, बुफेलो जो होती है, काऊ है, उनका दूध पीने लगे। और जो बैल होते हैं, जो बैल होते हैं तो उनका क्या करने लगे, उनसे एक जगह से दूसरे जगह जाने लगे। बैलों का उन्होंने अपने यातायात के लिए यूज़ किया। आगे है जलमार्ग के लिए, जो जलमार्ग है जैसे पानी में चलने वाले की बात की गई है, जलमार्ग यानी जैसे आपका सी हो गया ना, जैसे नदी होती है, नदी में भी होता है आपका जो जलमार्ग की इसमें बात की गई है कि जलमार्ग के लिए क्या था। तो पहला पॉइंट है प्राचीन काल में जल मार्गों में आने जाने के लिए नावों का उपयोग किया जाता था। तो नाव का उपयोग अब भी किया जाता है, जैसे गांव में होता है तो गांव में जो नाव है अब भी आपकी यूज़ की जाती है। एक जगह से दूसरी जगह पार करने के लिए क्या किया जाता है, नावों का, यानी एक किनारे से दूसरे जगह अगर हमें जाना है दूसरे किनारे पर, तो उसके बीच में जो हमारा वाटर होता है, पानी होता है, जो नदी बह रही है, तो उसे पार करने के लिए, उसे पार करने के लिए नाव यूज़ की जाती है। क्योंकि पानी जो होता है वो गहरा होता है, पानी गहरे होने के कारण वहाँ पर नाव का यूज़ किया जाता है, जिसे नौकाकार जो होता है, जो नाव चलाने वाला होता है वो उसे चलाता है, और व्यक्ति जो होता है, जो पर्सन है, जो व्यक्ति होते हैं, उनको एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का कार्य किसके द्वारा होता है, नौकाकार के द्वारा होता है, जो नाव को चलाने वाले होते हैं। आगे है आरंभ में लकड़ी के लड्डो, जो लट्ठे होते हैं, जो लकड़ी के लट्ठे होते थे बड़े बड़े, यानी जैसे लकड़ी होती थी, हम पेड़ को काट देते हैं, पेड़ को काटने के बाद जो लट्ठे बनते हैं तो उनमें जो खोखली गुहिका बनाई जा सके, नावें बनाई जाती थी। तो जो गुहिका बनाई जाती थी खोखली, उसी से क्या बनाई जाती थी, जो नाव होती थी उनको बनाते थे बोट। सिंपली जो नाव यानी बोट हम बोल सकते हैं, बोट उसमें बनाई जाती थी। अब जो बोट है वो इलेक्ट्रिक भी आ रही है, लेकिन गाँव में अभी आपको इलेक्ट्रिक वो जो बोट है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी जो वाटर में चलते हैं। तो अभी जो बोट आपको मिलेगी वो सिंपली लकड़ी से जो चलाई जाती है, यानी लकड़ी की बनी होती है, और जो उसे पानी को, पानी के भाव को यानी करने के लिए क्या जो नौकाकार होते थे, जो नाव चलाने वाले होते थे, वो अभी भी लकड़ी से का यूज़ करते हैं, जिससे जो नाव का जो पानी है वो हटाते जाते थे और उस तरह क्या जो नाव थी वो आगे बहती रहती थी। तो आगे है आपका नेक्स्ट पॉइंट, इसके पश्चात लोगों ने लकड़ी के विभिन्न टुकड़ों को आपस में जोड़कर नाव की आकृति बनाना सीख ले। फिर धीरे धीरे क्या होगा, जो लकड़ी है उसके विभिन्न टुकड़े, जो टुकड़े होते हैं उसको आपस में जोड़कर नाव की आकृति उन्होंने बनाना सीख लिया, नाव की आकृति बना ली। ये नावें जल में रहने वाले जीवों की आकृतियों के सदृश थी। तो ये जो नावें थी, जो जीव है उसमें रहते हैं, वाटर में, पानी में जो रहते हैं, उनकी आकृतियों के जैसे थी। आगे है।
अध्याय आठ और नौ में मछलियों की धारा रेखा जो आकृति से संबंधित चर्चा को याद कीजिए। जब आपने जो धारा रेखा जो अभी हमने लास्ट चैप्टर पढ़ा था अपना, तो सजीव जिसमें विशेषताएं और बताई गई थी आपकी, तो उसमें धारा रेखा आपने मछली की आकृति देखी थी, तो उसी की तरह ये थी, नाव भी होती थी। आगे है पहिए के आविष्कार ने, जो पहिए के आविष्कार ने यातायात की प्रणाली में अत्यंत महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। जो पहिया बना, जैसे अब आपको आप देख सकते हो जो पहिया है, तो जब पहिए का आविष्कार किया गया तो पहिए के आविष्कार ने जो यातायात थी उसकी जो सिस्टम था, यातायात के सिस्टम को बहुत ही अच्छा क्या कर दिया, उसमें चेंजेस ला दिया। ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको होगा तो पहिए के आविष्कार ने जो यातायात का साधन है उसको बहुत मतलब आगे ला दिया, उसमें बहुत ज़्यादा चेंज हो गए। जब पहिए का आविष्कार हो गया तो पहिए के आविष्कार के बाद क्या क्या इसमें चेंज हुए, क्या क्या परिवर्तन हुए, चलिए वो देखते हैं। ऑप्शन ए, पहला ऑप्शन है, पहला सॉरी ऑप्शन बोली हूँ सॉरी, पहला पॉइंट आपका है पिछले हजारों वर्षों में पहिए के डिजाइन में सुधार किए गए। तो पिछले जो हजारों वर्षों थे तो बार बार क्या होता है, पहिया आप देख ही रहे हो, बार बार उसमें क्या होता है, चेंज होता जा रहा है। लेकिन पहिए के आविष्कार में बहुत ज़्यादा अब आपका चेंज हो चुका। पहले के टाइम पर पहिए जो थे वो यूज़ किस में किए गए थे, जो बैलगाड़ी होती है, बैलगाड़ी में सबसे पहले पहियों का यूज़ किया गया था। एक एक जगह से यानी बैलों को जोड़कर हम एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। फिर वो आपका दूसरा पॉइंट है, पहियों पर चलने वाली गाड़ियों को खींचने के लिए पशुओं का उपयोग किया जाता था। पहियों पर जो चलने वाली जो गाड़ी थी उसे खींचने के लिए जो एनिमल्स हमने पाले थे उन्हीं का यूज उसमें किया गया। पहियों को यानी पहिए का आविष्कार के बाद पशुओं को उसमें यूज करने लगे और एक जगह से दूसरी जगह हम जाने लगे। आपने देखा होगा अब भी बहुत सी जगह ऐसी है जहाँ पर बैलगाड़ी, आपको जो लोकल एरिया होता है, कुछ जगह ऐसी है जो गाँव में होती है और गाँव में अब भी बैलगाड़ी का यूज किया जाता है। आगे है उन्नीसवीं शताब्दी, नाइनटीन्थ सेंचुरी। तो उन्नीसवीं जो शताब्दी है, नाइनटीन सेंचुरी की हम बात कर रहे हैं, तो उन्नीसवीं शताब्दी में क्या हुआ, उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ तक भी लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन के लिए पशुओं, नाव तथा जहाजों पर ही निर्भर रहते थे। तो उन्नीसवीं शताब्दी जब स्टार्टिंग हुई, नाइनटीन सेंचुरी की स्टार्टिंग में भी जो लोग थे वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो जा रहे थे वो किससे जा रहे, यानी पशुओं का यूज़ कर रहे थे, नावों का यूज़ कर रहे थे या फिर जहाज़ों पर वो डिपेंड थे, निर्भर थे। वाष्प इंजन के आविष्कार से परिवहन के नए साधनों का विकास हुआ। जब वाष्प इंजन, जो भाप का इंजन है, तो वाष्प इंजन जो आया, भापों का जो इंजन आया जिसमें धुआं निकलता था, उसके आविष्कार से जो परिवहन के जो नए साधन थे उनका विकास हुआ, डेवलपमेंट उसमें हुआ। वाष्प इंजन से चालित सवारी गाड़ियों तथा मालगाड़ियों के डिब्बों के लिए रेल की पटरियों का निर्माण किया गया। फिर जो वाष्प इंजन से जो चालित जो सवारी गाड़ी थी तो या मालगाड़ी जो डिब्बे थे उसमें रेल की पटरियों का क्या किया गया, रेल की जो पटरी है उसका कंस्ट्रक्शन यानी रेल की जो पट्टी है उसका आपका बनाया गया, पटरियों को बनाया गया। नेक्स्ट, इसके पश्चात मोटर कार, ट्रक तथा बस जैसे स्वचालित वाहन आए। फिर धीरे धीरे क्या क्या डेवलपमेंट होता गया, फिर आपकी कार आ गई, मोटर कार जो है, फिर ट्रक आ गए, बस आ गए। तो इस तरह जो यातायात का जो कहानी थी इसमें क्या हुआ, यानी प्राचीन टाइम में जो हम एक जो चलते थे, यानी कहीं हमें जाना था तो पैदल चलते थे, पैदल चलकर जाते थे। अब जो है हम कार, मोटर, स्कूटर सब आ गए, तो इससे हम आप एक एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। आगे है जल परिवहन के साधन के रूप में मोटर से चलने वाली नाव और जहाज़ों का उपयोग होने लगा। फिर क्या हुआ, जो जल में जल में फिर धीरे धीरे करके क्या होगा, मोटर आ गए तो मोटर वाली फिर उसमें नाव चलने लगी या फिर जहाज़ का यूज़ करने लगे एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए। अगला पॉइंट है उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ के वर्षों में वायुयान का विकास हुआ, जिनमें बाद में सुधार किए गए और उन्हें यात्री तथा सामान सामान ले जाने योग्य बनाया गया। फिर उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ के वर्षों में ही जो वायुयान है उसका डेवलपमेंट किया और इसमें सुधार थोड़ा धीरे धीरे करके इसमें सुधार आते गए। फिर जो यात्री और जो सामान इससे लाया जाया गया। विद्युत रेलगाड़ी, एकल रेल, एक पटरी रेल, पदरथ एवं सुपरसोनिक वायुयान तथा अंतरिक्ष यान बीसवीं शताब्दी के कुछ योगदान है। तो ये इसमें कुछ योगदान बीसवीं शताब्दी का भी है। चलिए आगे है, कोई स्थान कितना दूर है यह प्राय जानना महत्वपूर्ण होता है। यानी अगर आपको स्कूल, सिंपली बात है, अगर आपको एक स्थान से दूसरे स्थान जाना है तो उसका जो इस दूरी है वो भी आपके जानने, उसके जो दूरी है उसको भी आपको पता होना चाहिए कि कितनी दूरी हमें ट्रैवल करनी है, कितनी दूरी वहाँ पर बैठती है। यानी एक स्थान से दूसरे स्थान की जो दूरी है वो कितनी बैठती है, ये भी हमें इसका अनुमान लगा सके। वहाँ पहुँचने के लिए हम कैसे जाएंगे, तो वहाँ पर पहुँचने के लिए हमें कैसे जाना है, तभी जब दूरी का हमें पता चलेगा कि तभी तो हम तय कर पाएंगे कि किस तरह हमें उसे जाना है। चाहे पहला पैदल चलकर जा सकते हैं, बस से जा सकते हैं, रेलगाड़ी से जा सकते हैं, पानी के जहाज़ से जा सकते हैं, वायुयान से जा सकते हैं, या अथवा कोई अंतरिक्ष यान लेना होगा। तो जैसे जैसे डिस्टेंस का हमें पता होगा, दूरी का पता होगा, उसी तरह जो हमारे सुविधाजनक जो हमें रहेगा, यानी जिससे हम ट्रैवलिंग कर सकते हैं, उसी के माध्यम से हम वहाँ पर जाएंगे। अगला है यह डेस्क कितना चौड़ा है, तो इससे पहले हम इसके जो फिगर देख लेते हैं, एक बार जो पिक्चर है वो देख लेते हैं। ये सारे के सारे क्या है, यातायात के साधन है। लेकिन पहले ये साइकिल आपकी हो गई, साइकिल ये है हवाई जहाज है। फिर जो वाष्प इंजन की बात की गई है, जो जहाज आ गए, ये आपकी सबसे पुरानी सबसे पुराने टाइम पर जो हम जाते थे एक स्थान से दूसरे स्थान पर पैदल के बाद जो ये हमने जो आविष्कार यानी पहिए के आविष्कार के बाद बैलगाड़ी का यूज़ किया गया है। ये आपकी बैलगाड़ी है जो अब भी गांव में यूज़ की जाती है, यानी कुछ गांव में जो है बैलगाड़ी का अब भी यूज़ आपका किया जाता है। ये बस आपकी है, ये रेल है, ये सारे परिवहन के साधन है। यानी एक स्थान से अगर दूसरे स्थान आपको जाना होगा तो इन्हीं सब चीज़ों का आपका यूज़ करना होगा। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। अगला जो मेज वाला है, जो मेज का आपका है, यह डेस्क कितना चौड़ा है, तो डेस्क की बात कर लेते हैं। तो डेस्क देख लेते हैं, ये डेस्क आपको दी गई है। तो जो गिल्ली तथा डंडे से डेस्क की लंबाई इसमें मापी गई है। किससे, गिल्ली और डंडे का इसमें यूज किया गया है। तो गिल्ली और डंडे के माध्यम से हम जो अपना मेज है उसकी जो लेंथ है, लंबाई जो है वो नापेंगे। चलिए अपने एक एक पॉइंट इसमें पढ़ते हैं। फिर जो पॉइंट है एक एक पॉइंट इसमें।
चलिए पहला पॉइंट है, यह डेस्क कितना चौड़ा है, जो डेस्क है वो कितना चौड़ा होगा। पहला पॉइंट, कभी कभी ऐसी वस्तुएं भी होती है जिनकी लंबाई अथवा चौड़ाई जानने की हमें आवश्यकता होती है। कभी कभी ऐसी वस्तुएं भी आपको मिलती है जिनकी जो लंबाई होती है या फिर जो चौड़ाई होती है उनकी, उन्हें जानने की हमें आवश्यकता होती है। पहली जो बुझो की कक्षा के कमरे में बड़े बड़े डेस्क है। पहली और जो बुझो है उसकी कक्षा में जो रूम है उसका, उसकी जो क्लास है उसमें बहुत है, ये जो कमरे है क्लास के जो कमरे है उसमें बड़े बड़े डेस्क है, बड़े बड़े जैसे जो डेस्क होते हैं वो है जिन पर दो दो विद्यार्थी बैठते हैं, जिन पर दो दो स्टूडेंट बैठते हैं। तो बड़े बड़े डेस्क पर कौन कौन बैठते हैं, दो दो स्टूडेंट बैठते हैं, दो दो विद्यार्थी इसमें बैठते हैं। पहली तथा बुझो एक डेस्क पर साथ साथ बैठते हैं। जो पहले यानी आप, आप अपना आप सोच लीजिए और अपना जो फ्रेंड है उसे आप मान सकते हैं, यानी आप और आपके जो फ्रेंड है वो एक साथ एक डेस्क पर बैठते हैं। परंतु बहुधा उनमें इस बात को लेकर झगड़ा होता रहता है कि उसका दूसरा साथी डेस्क के अधिक भाग का उपयोग कर रहा है। यानी उनमें क्या झगड़ा रहता था कि तू ज़्यादा, मतलब जो आप है यानी जो उसकी फ्रेंड थी या उन दोनों में आपस में झगड़ा रहता था पहेली और बुझो में कि तू ज़्यादा जो डेस्क का जो यूज़ है वो ज़्यादा कर रही है, यानी डेस्क का जो भाग है वो ज़्यादा जो यूज़ है वो बुझो कर रही है, बुझो कहती थी पहेली करे। तो इन दोनों में क्या कि आप दोनों जैसे फ्रेंड फ्रेंड में झगड़ा हो जाता था कि डेस्क का जो ज़्यादा पार्ट है वो तू यूज़ कर रही है, इस तरह इसी में आपकी बात कही गई है। आगे है, अध्यापक के सुझाव पर उन्होंने डेस्क की लंबाई मापने का निश्चय किया। तो अध्यापक यानी इस झगड़े को देखते हुए जो टीचर है उन्होंने उन्हें सजेस्ट किया कि जो टीचर है जो उनकी क्लास में था टीचर, जब उनका झगड़ा हो रहा था उन्होंने उन्हें सजेस्ट किया कि आप इसकी जो लंबाई है, जो टे, टेबल है, मेज है, उसकी जो लंबाई है डेस्क की वो आप नाप सकते हो और उसी के अकॉर्डिंग यानी नापने के बाद क्या है, आप उसकी जो लंबाई नापने के बाद अपनी जो डेस्क है उसमें आधा आधा हिस्सा आप कर सकते हो, यानी आधा आधे पार्ट पर आप रह सकते हो। अगला पॉइंट है, डेस्क के ठीक मध्य में एक चिन्ह बनाया था, डेस्क के दो बराबर भागों में बांटने के लिए एक रेखा खींची। ये दोनों ही अपने मित्रों के साथ गिल्ली डंडा खेलने के शौकीन है। दोनों के दोनों क्या है, जो उनके फ्रेंड है उनके साथ गिल्ली डंडा खेलने के शौकीन है। और बुझो तो सदैव ही अपने पास एक गिल्ली और एक डंडा रखता है। उन्होंने गिल्ली और डंडे का उपयोग करके डेस्क की लंबाई मापने का प्रयास किया है। डेस्क की लंबाई दो डंडों की लंबाई तथा गिल्लियों की लंबाई के योग के बराबर है। डेस्क के मध्य में रेखा खींचने पर दोनों प्रश्न दिखाई देते हैं, क्योंकि दोनों को आधा आधा डेस्क मिल गया, जिसमें डेस्क का आधा भाग लंबाई में एक डंडे और एक गिल्ली की लंबाई के बराबर है। कुछ दिनों के बाद खींची गई रेखा मिट जाती है, बूझो का पुराना गिल्ली डंडा खो गया। तो क्या होता है, तो इसमें कुछ टाइम के बाद फिर उन्होंने जो देखा, यानी उन्होंने आधा आधा हिस्सा जो है अपना बांट लिया, आधा बुझो का होगा आधा फैली का होगा। तो उसके बाद क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद जैसे उस टाइम तो ये बहुत खुश हुए, फिर कुछ टाइम बाद होता है कि जो रेखा उन्होंने खींची थी बीच में, जो आधा आधा हिस्सा मिला था उन्हें उस रेखा के माध्यम से, तो वो रेखा जो थी वो मिट गई। तो मिटने के बाद और उसी के साथ साथ जो बुझो था उसका जो गिल्ली डंडा था जो वो अपने साथ रखती थी, वो पुराना गिल्ली डंडा भी उसका खो गया।
अगला पॉइंट है, अगला जो टॉपिक है, अब इस उसके पास गिल्ली डंडे का नया सेट। अब जो वो अपने पास रख रही है तो वो गिल्ली डंडे का नया सेट रखती हैं। तो इसमें क्या है, वे गिल्ली डंडे से नए सेट का उपयोग करके डेस्क की लंबाई किस प्रकार मापते दिखाई देते हैं। तो कैसे, अब जब डेस्क की लंबाई गिल्ली डंडे के नए सेट से मापी गई तब डेस्क की लंबाई ऐसा प्रतीत हुआ जैसे यह लगभग दो डंडों तथा एक गिल्ली की लंबाई के बराबर हो, परंतु फिर भी डेस्क का कुछ भाग बच जाता है। यह तो एक गिल्ली की लंबाई से कम है। अब क्या करें, तो अब क्या करना है कि पहले से यानी जो अब है इसमें जो नया सेट है ये आपका है, अब इसे क्या करना चाहिए, वह कार्य कर सकते हैं। एक छोटी डोरी ले और इस पर दो चिन्ह लगाए। यह डोरी की एक लंबाई होगी। वे डैश की चौड़ाई डोरी की लंबाई के पदों में माप सकते हैं। वे इस डोरी का उपयोग डोरी की लंबाई से कम दूरियों को मापने में कर सकते हैं। वे डोरी को मोड़कर डोरी की लंबाई का आधा यानी एक बटे दो, एक बटे चार यानी एक बटे चौथाई और एक बटे आठ भाग कर सकते हैं। अब संभवतः पहेली तथा बुझो डैश की यथार्थ लंबाई इस डोरी की सहायता से माप सकते हैं। अपने ज्यामिति बॉक्स के इस पैमाने को उपयोग करके अपनी समस्या हल करनी चाहिए। हाँ, वास्तव में ऐसा किया जा सकता है, तो रियलिटी में ऐसा हो सकता है। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। जब ऐसे मानक पैमाने नहीं थे तब लोग दूरियां कैसे मापते थे। जब जो दूरियां मापने के लिए इस तरह के पैमाने नहीं थे तो तब जो लोग बाग है वो कैसे अपनी जो दूरियां थी उसको मापते थे। पहला पॉइंट, वह स्वयं भी भिन्न भिन्न ढंगों से दूरियां मापने का प्रयास कर चुका है। ऐसे अनेक अवसर आते हैं जब हमें लंबाई अथवा दूरियां मापने की आवश्यकता होती है। दर्जी कपड़े की लंबाई यह जानने के लिए मापता है कि वह कपड़ा अच्छा कुर्ती सीने के लिए पर्याप्त है अथवा नहीं। दूसरा अगला पॉइंट है बढ़ई। किसी ने अलमारी की लंबाई तथा चौड़ाई इसलिए मापता है ताकि वह यह जान सके कि इस अलमारी के दरवाजे को बनाने के लिए कितनी लकड़ी की आवश्यकता ना होगी। किसान को अपने खेत की लंबाई तथा चौड़ाई अथवा उसके क्षेत्रफल जानने की इसलिए आवश्यकता होती है ताकि वह यह जान पाए कि वह अपने खेत में कितने बीज बो सकता है तथा उसे अपने फसलों के लिए कितने जल की आवश्यकता होगी। आपसे पूछा जाए कि आपकी लंबाई कितनी है, तब आप एक ऐसी सरल रेखा की लंबाई बताएंगे जो आपके सिर से आपके पैर की एड़ी तक की रेखाएं लंबाई के बराबर है। दो स्थानों के बीच की दूरी से संबंधित है। ये दो स्थान मेज के दो किनारों की तरह आपस आस पास पास क्या हो सकते हो सकते हैं। इसके विपरीत दो स्थान जम्मू और कन्याकुमारी की तरह एक दूसरे से बहुत दूर भी हो सकते हैं। तो ये जो डिस्टेंस नापने की इसमें बात की गई, अलग अलग इसके तरीके हैं। फिर है इसमें कुछ मापन, तो मापन कैसे होगा। पहला पॉइंट है अपने पैर की लंबाई को लंबाई का एक मात्रक मानकर अपनी कक्षा के कमरे की लंबाई तथा चौड़ाई आपको मापनी है। इन्हें मापते समय यह संभव है कि यह आपको पता चले कि कुछ भाग मापने से बच गया तथा यह भाग आपके पैर की लंबाई से क्या है, छोटा है। पहले ही बात ही अपने पैर के भाग की लंबाई मापने के लिए किसी डोरी का उपयोग कीजिए। तो आपको क्या करना है, डोरी का यूज इसमें करना है। बड़ा बालिश को माना मानक मात्रक मना कर, यानी पैर से मनापा। अब आपको जो हाथ है, हाथ से जैसे आप अपनी मान, जब आपका क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, आप जो हाथ आपका होता है यानी जो आपका हाथ होता है, हाथ से भी आप क्या करते हो, दूरियां नाप लेते हो। जैसे कभी कभी कपड़ों का नाप लेना पड़ता है तो आप क्या करते हो, बच्चे का जो कपड़ा है वो अपने हाथ से ही नाप लेते हो कि इसके इतने बिलांद का कपड़ा, बिलांद आप बोलते हो। तो उसी तरह क्या इसमें बालिश को मानक क्या मात्रक मानकर उसने क्या किया, तो इसमें पहला पॉइंट आता है समूह में कार्य कीजिए, समूह में यानी ग्रुप में कार्य करना है। दूसरा, अपने बालिश को मानक मात्रक मानकर अपनी कक्षा के कमरे में रखी मेज अथवा डेस्क की चौड़ाई आप माप सकते हैं। बालिश के बराबर लंबी डोरी तथा इस डोरी की लंबाई के अंश भागों की आवश्यकता होती है। मात्रक, तो मात्रक क्या होता है, मात्रक देखते हैं, मात्रक होता क्या है भाई। चलिए मात्रक के बारे में देखते हैं। अब मात्रक क्या है, मापन का अर्थ किसी अज्ञात राशि की उसी प्रकार की कुछ ज्ञात राशि से तुलना करना है। इस ज्ञात निश्चित राशि को क्या कहते हैं, मात्रक कहते हैं। माप के परिणाम को दो भागों में व्यक्त किया जाता है, एक भाग संख्या है, दूसरा भाग ली गई माप का मात्रक होता है। उदाहरण के लिए, उदाहरण का उदाहरण के लिए क्या, कमरे की जो लंबाई है आपके बारह पैर की लंबाई के बराबर है, तो बारह एक संख्या है, तो पैर की लंबाई एक मात्रा में है जिसे मापने के लिए चुना गया है। अगला है, क्या सभी के द्वारा अपनी अपनी बलिस्तों से मापी गई मेज की जो मेज की जो चौड़ाई की माप बराबर है? पहला पॉइंट, ये परिणाम ने भिन्न भिन्न हो सकते हैं, ये जो परिणाम है, ये जो रिजल्ट है, ये डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, क्योंकि आपकी बालिश लंबाई में आपके मित्रों की बालिशों से भिन्न हो सकती है। इसी प्रकार सभी विद्यार्थियों के पैर की लंबाइयों में कुछ अंतर हो सकता है। इसलिए जब आप अपने बालिशों या पैरों की लंबाई को मात्रक की भांति उपयोग करके किए गए माप को किन्हीं अन्य व्यक्तियों को बताते हैं तो ये वे ये समझ नहीं पाते कि यह लंबाई वास्तव में कितनी है, क्योंकि वास्तविक लंबाई जानने के लिए बालिश अथवा पैर की लंबाई जानना आवश्यक है। अतः हम देखते हैं कि हमें मापन के कुछ ऐसे मात्रकों की आवश्यकता है जो सभी व्यक्तियों के लिए समान हो। तो पहला इसमें आता है मापन के मानक प्रकार। तो मापन के मानक प्रकार क्या है भाई, मात्रक जो है, मापन के मानक जो मात्रक है वो देखते हैं, मापन के मानक मात्रक। चलिए मापन के मानक मात्रक क्या होते हैं इसमें, पहला पॉइंट है इसमें प्राचीन काल में पैर की लंबाई, अंगुलों की चौड़ाई तथा एक कदम की दूरी, इन सभी पापों का, इन सभी जो माप है उनका मात्रक है। मात्रक के रूप में सामान्य उपयोग होता था। विज्ञान सभ्यता के लोगों ने अवश्य ही लंबाई के बहुत अच्छे मापन का उपयोग किया होगा, क्योंकि यह खुदाई में प्राप्त परिशुद्ध ज्यामितीय रचनाओं को देखने से प्रमाणित होता है। कोहनी से उंगली के छोर, जो कोहनी आपकी होती है और जो उंगली का आपका छोर है उसकी लंबाई जिसे क्या कहते हैं, हाथ कहते हैं, लंबाई के मात्रक के रूप में प्राचीन मिस्र में उपयोग किया जाता था, जिसे संसार के अन्य भागों में भी मान्यता प्राप्त थी।
आगे है, संसार के विभिन्न भागों में लोग लंबाई के मात्रक के रूप में फुट का उपयोग करते हैं। किसका? यानी जैसे आप हाइट नापते हो तो उसमें क्या फुट में आप अपनी हाइट नापते हो कि पाँच फुट है, पाँच दस है, पाँच दो है, पाँच चार है, तो इसी तरह क्या यानी फुट में जो आपकी नापी जाती थी, उपयोग किया जाता था। अलग अलग क्षेत्रों में फुट की लंबाई थोड़ी क्या होती थी, भिन्न होती थी, डिफरेंट होती थी। लोग एक गज कपड़ा फैली बाह के सिरे से अपने ठोड़ी तक मापते थे। रोमवासी अपने पग अथवा कदमों से लंबाई मापते थे। यानी जो रोम के लोग थे, रोम में जो रहते थे, वे वहां पर पग और कदमों से लंबाई अपने मापते थे। प्राचीन भारत में छोटी लंबाई को मापने के लिए अंगुल अथवा मुट्ठी का उपयोग किया जाता था। आज भी भारत के कई शहरों में हम पुष्प विक्रेताओं को पुष्पहारों को बेचते समय अपनी भुजाओं का उपयोग लंबाई के मात्रक के रूप में करते हुए देख सकते हैं। आगे है मीटरी पद्धति। जो मीटर की जो पद्धति है, मीटर सिस्टम यानी मीटरी पद्धति क्या होती है? पहला पॉइंट है, प्रत्येक व्यक्ति के शरीर की मापों में थोड़ी भिन्नता हो सकती है, इसी कारण भी मापन में उलझने आई होगी। वर्ष सत्रह सौ नब्बे में फ्रांसीसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की जिसे मीटरी पद्धति कहते हैं। तो इसे क्या कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, जिसे मीटरी पद्धति बोला जाता है। अगला पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली। तो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक यानी जो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक जो प्रणाली है वो क्या है? पहला पॉइंट है, समानता के लिए समस्त संसार के वैज्ञानिकों ने मापन के मानक मात्रकों के एक सेट को क्या किया, स्वीकार किया, एक्सेप्ट किया। आजकल जिस मात्रक प्रणाली का उपयोग हो रहा है उसे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली या फिर एसआई मात्रक कहते हैं। लंबाई का एसआई मात्रक क्या है, मीटर आपका है। तो एसआई जो लंबाई है उसका जो एसआई मात्रक यानी एसआई जो यूनिट होती है वो मीटर होती है। आपके ज्यामिति बॉक्स का 15 सेंटीमीटर पैमाना भी दिखाया गया है। तो पैमाना जो होता है 15 सेंटीमीटर का वो भी आपको, चले फिगर देखते हैं इसकी पहले। चले एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर में 100 मिलीमीटर, दस मिली, एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं। लंबाई दूरियों के मापन के लिए मीटर एक सुविधाजनक मात्रक नहीं है। किलोमीटर की बात करें, इसके लिए हम एक बड़े मात्रक को परिभाषित करते हैं, इसे किलोमीटर कहते हैं। एक किलोमीटर बराबर 1000 मीटर होते हैं। हम अपने सभी मापन क्रियाकलापों को मानक पैमानों का उपयोग करके दोहरा सकते हैं तथा लंबाइयों को एसआई मात्रकों से माप सकते हैं। ऐसा करने से पहले हम दूरियों तथा लंबाइयाँ मापने का सही ढंग जानना आवश्यक है। अगला पॉइंट है लंबाई की यथार्थ परिशुद्ध माप। तो अपने दैनिक जीवन में हम विविध प्रकार की मापक युक्तियों का उपयोग करते हैं। लंबाई मापने के लिए हम मीटर पैमाने का उपयोग करते हैं। दर्जी मापक फीते का उपयोग करता है, जबकि कपड़े के व्यापारी मीटर छड़ काम में लाते हैं। जैसे आप कपड़े सिलवाने गए होंगे तो जो दर्जी होता है, जो टेलर आपका होता है, वो फीते का यूज़ करता है। लेकिन जब कपड़े का जो व्यापारी होता है, जहाँ से आप कपड़ा खरीद के लाते हो, जब आप कहते हो कि हमें पाँच मीटर कपड़ा चाहिए, सात मीटर कपड़ा चाहिए, दो मीटर कपड़ा चाहिए, तब वो कि जो मीटर की जो छड़ होती है उसका का उसे यूज़ में लाता है, उसका उसे यूज़ में यानी उससे कपड़ा काट के देता है, उससे नाप कर क्या होता है, जो मीटर की छड़ है उससे कपड़ा वो नापता है। आगे है।
अगला पॉइंट, किसी वस्तु की लंबाई, किसी वस्तु की लंबाई मापने के लिए आपको किसी उपयुक्त युक्ति का चयन करना चाहिए। तो कौन सी युक्ति का चयन करना चाहिए, चलिए इसमें देखते हैं। पहला पॉइंट है, उदाहरण के लिए मान लीजिए किसी वृक्ष का घेरा तो अपने सीने वक्ष के माप के लिए आप मीटर पैमाने का उपयोग नहीं कर सकते। ऐसे मापों के लिए मापक का जो फीता का अधिक सुविधाजनक होता है। छोटी लंबाई जैसे आपकी पेंसिल की लंबाई मापने के लिए आप अपने ज्यामिति बॉक्स के 15 सेंटीमीटर पैमाने को काम में ला सकते हैं। अगला पॉइंट है, लंबाई मापते समय हमें निम्नलिखित सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है। पहला, यानी जो आपको चित्र में दिखाया गया उसके पैमाने को वस्तु के संपर्क में इसकी लंबाई के अनुदिश रखें। दूसरा, कुछ पैमानों के सिरे टूटो टूटे हो सकते हैं, आप इन पैमानों के शून्यांक स्पष्ट नहीं देख सकेंगे। ऐसे प्रकरणों में पैमाने के शून्यांक से माप लेने से बचिए। तो उसमें आपको माप नहीं लेना, आपको दूसरे सिरे के पाठ्यांक से इस पूर्णांक के पाठ्यांक को घटाना चाहिए। माप लेने के लिए आँख की जो स्थिति है, आँख की जो सही सिचुएशन होती है वो महत्वपूर्ण होती है। आपकी आँख जिस बिंदु की माप ली जानी है उसके ठीक सामने होनी चाहिए। एग्जाम्पल यानी एक्सपेरिमेंट के तौर पर चलिए इसका करते हैं। अपने सहपाठी की ऊंचाई अप पहले बालिश्तों और फिर मीटर पैमाने का उपयोग करके मापिए। इसके लिए अपने सहपाठी को दीवार के साथ पीठ रखकर खड़ा होने के लिए कहिए। उसके सिर से ठीक ऊपर दीवार पर एक चिन्ह अंकित कीजिए। अब फर्श से दीवार पर बने इस चिन्ह तक की पूरी दूरी पहले अपने बालिश यानी अपने हाथों से और फिर मीटर पैमाने से मापनी है। अन्य सभी विद्यार्थियों से इस लंबाई को इसी प्रकार मापने के लिए आपको कहना है। तो सबकी अलग अलग आएगी क्योंकि किसी के हाथ छोटे होते हैं, किसी के लंबे होते हैं। फीता वाली तो आपकी सेम आ जाएगी, लेकिन अगर अगर आप हाथों से नापोगे तो सबके हाथों की जो माप होगी वो अलग अलग होगी, क्योंकि सबके हाथ किसी का छोटा होता है, किसी का बड़ा होता है। चलिए अब आपका है अगला पॉइंट, किसी वक्र रेखा की लंबाई मापना। जो वक्र रेखा है उसकी लंबाई मापने की इसमें बात कही गई है। चलिए लंबाई मापना देखते हैं। पहला पॉइंट है, किसी वक्र रेखा की लंबाई सीधे ही मीटर पैमाने का उपयोग करके नहीं माप सकते। वक्र रेखा की लंबाई मापने के लिए हम धागे का उपयोग कर सकते हैं। तो वक्र रेखा की अगर हमें लंबाई मापनी है तो हम धागे का उपयोग इसमें कर सकते हैं। वक्र रेखा एक्सपेरिमेंट के लिए वक्र रेखा जो है ए बी की लंबाई मापने के लिए किसी धागे का उपयोग कीजिए। धागे के एक सिरे पर गांठ बांधिए, इस गांठ को बिंदु ए पर रखिए। अब धागे को अपनी उंगली तथा अंगूठे द्वारा तना हुआ रखकर इसके छोटे भाग को रेखा के अनुदिश रखिए। इस बिंदु पर अपने एक हाथ से धागे को थामे, अपने दूसरे हाथ से धागे के ओर थोड़े भाग को क्या करना है, थोड़ा सा जो भाग है उसको वक्र रेखा के अनुदिश फैलाइए। इस प्रक्रिया को दोहराते हुए वक्र रेखा के बिंदु बी तक पहुंचिए। धागे का जो भाग बिंदु बी पर है वहां एक चिन्ह अंकित कीजिए। अब इस धागे को मीटर पैमाने के अनुदिश फैलाइए। धागे के आरंभ में बंधी गांठ तथा इस पर बने अंतिम चिन्ह के बीच की लंबाई मापे। यह माप वक्र रेखा ए बी की लंबाई है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि हम दूरियों तथा लंबाइयों की यथार्थ माप ले रहे हैं, हमें बहुत से सावधानियां बरतनी पड़ती है। मापन के लिए कुछ मानक युक्तियों तथा मापन परिणामों को व्यक्त करने के लिए हमें कुछ मानक मात्रकों की भी आवश्यकता होती है। चलिए अब है हमारे हमारे चारों ओर की जो गतिशील वस्तु है, चारों ओर की जो गतिशील वस्तु है। पहला पॉइंट है, उन वस्तुओं के बारे में सोचे जो अपने हाल ही में देखी है। तो स्कूल का बस्ता है, जब आप स्कूल में जाते हैं स्कूल का बस्ता हो गया, मच्छर, मेज, कुर्सियों पर बैठे व्यक्ति, इधर उधर जाते जाते जो लोग हैं वो आदि आपने देखे होंगे। चलिए इसके अतिरिक्त तितलियां, कुत्ते, गाय, आपका हाथ, छोटा बच्चा, जल में मछली, घर, फैक्ट्री, पत्थर, घोड़ा, गेंद, बल्ला, चलती रेलगाड़ी, सिलाई मशीन, दीवार, घड़ी, घड़ी की सुइयां भी हो सकती है। चलो इसमें आपका विराम और गतिशील जो वस्तु है, तो जो विराम करे यानी जो रेस्ट पोजीशन में है, रेस्ट पोजीशन में है, जो मूवमेंट नहीं कर रही, और गतिशील जो मूवमेंट कर रही है, तो विराम वस्तु में और गतिशील वस्तु, तो विराम में घर आपका है, घड़ी आपकी होगी, और गतिशील यानी एक घर में क्या उड़ चिड़िया उड़ रही है, और जो घड़ी है, घड़ी की जो सेकंड की सुई चलती रहती है। अगला है किसी चींटी की गति को ध्यान में रख देखते, ध्यान से देखते हैं, यानी जब आपका अंट होता है, जो चींटी होती है, उसकी अपनी गति जो मूवमेंट है उसको आपको ध्यान से देखना है। चलिए इसमें आपको देखते ध्यान से एक एक पॉइंट इसका देखते हैं। पहला पॉइंट है ऐसे स्थान चुनिए जहाँ चींटियाँ हो। तो जब ची आप जो मीठा आपका जान चीनी आप डाल दीजिए, चीनी डाल दीजिए या फिर कोई और मीठा जो सामग्री है वो आपको डाल देनी है, तो वहाँ पर एकदम से क्या होती है, यानी कुछ देर बाद ही आप देखोगे वहाँ पर चींटी आ जाती है। जैसे आपने घर में देखा भी होगा, सिंपली जो यूज़ करते हैं कि अगर आपने मीठा डाल दिया तो वहाँ पर चींटियाँ आ जाती है कि यहाँ पर मीठा मत डालो, चींटियाँ आ जाएगी। तो इसी तरह इसमें बात की गई है कि चींटियाँ जहाँ पर चींटियाँ आपको एक स्थान लेना है, इस स्थान के निकट कागज की एक बड़ी सीट फैलाकर इस पर कुछ चीनी आपको रखनी है। चींटियाँ इन चीनी की ओर आकर्षित होगी, तो चींटी जो होगी वो चीनी की तरफ बढ़ने लगेगी। तब आप शीघ्र ही कागज की सीट पर बहुत सी चींटियों को रेंगते हुए देखेंगे, चलते हुए आप देखेंगे। एक चींटी के लिए जब वह कागज की सीट पर तुरंत रेंग चुकी हो, पेंसिल से उसकी स्थिति के निकट छोटे छोटे चिन्ह आपको अंकित करने, चिन्ह बनाने हैं। जैसे जैसे यह कागज पर रेंगती जाए आप इसकी स्थितियों पर चिन्ह अंकित करते जाइए। कुछ समय के पश्चात कागज की सीट को इधर उधर हिलाकर इस पर से चीनी एवं चींटियां हटा दीजिए। उन विभिन्न बिंदुओं जिन्हें आपने कागज पर अंकित किया था को तीरों किया था तीरों द्वारा जोड़कर चींटों की गति की दशा दर्शाइए। वह हर बिंदु जिसे आपने अंकित किया है कुछ सेकंडों के समय अंतराल में चींटी ने कहा कहाँ कहाँ गति की को दर्शाता है।
तो चलिए अब इसे देखते हैं एक बार। गति जो है चींटियाँ वाला जो फिगर है ये आप घर पे अपने कर सकते हो। जैसे आपने चींटी रख दी और चींटी जो सॉरी चींटी जो चीनी रख दी, आपको चीनी जो है कागज़ पर रखनी है और फिर वो जहाँ पर चींटी है वहाँ पर आपको रख देनी है और वहाँ पर जब चींटी चलती चलती जाए उसकी जो जहाँ जहाँ वो दूरी तय करेगी उस पर आपको जो है एक चिन्ह बनाना है, अंकित करना है। अब आपका है गति के प्रकार। तो गति के जो प्रकार है वो देखते हैं। गति के प्रकार क्या है। आपने सीधी सड़क पर किसी वाहन की गति, किसी परेड में सिपाहियों के मार्च पोस्ट की गति अथवा किसी गिरते पत्थर की गति का परीक्षण किया होगा। 100 मीटर दौड़ प्रतियोगिता में धावक भी सरल रेखा के अनुदिश दौड़ते हैं। उदाहरण में हम यह देखते हैं कि वस्तु सरल रेखा के अनुदिश गति कर रहे हैं। इस प्रकार की गति को इस सरल रेखा गति कहते हैं। तो सरल रेखा यानी सीधी रेखा में जैसे बस जो होती है, यानी आपका जो बस होते हैं वो ज़्यादातर क्या होते हैं सीधी रेखा में। उसी तरह परेड जो होते हैं वो सीधी रेखा में। तो वो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलिए इसका पिक्चर देख लेते हैं पहले हम। देखिए यहाँ पर आप कुछ गाड़ी और बस आप देख रहे हो, ये गाड़ी है, ये कार आप देख रहे हो, यहाँ पर एक बस है। तो ये क्या सीधी रेखा में आपको जो सड़क है वो सीधी रेखा में आपको दिख रही है, तो सीधी है। चलिए तो ये क्या सी रेखा होगी, सरल रेखा गति आपकी कहलाती है। इसी तरह चलिए परेड देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है परेड, तो ये भी सीधी सरल रेखा में चले, इसे भी सीधी सरल रेखा आपकी हो गया, यानी परेड जो होती है वो भी सीधी सरल रेखा में आपको पिक्चर में दिख गया। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, अपने अगला पॉइंट देखते हैं। देखते हैं इसमें जो एक्सपेरिमेंट में दिखाया है, एक पत्थर आपको लेना है, एक पत्थर लीजिए, इससे एक धागा बांध तथा अपने हाथ से इसे तेजी से घुमाना है। पत्थर की गति को ध्यान से देखिए। हम देखते हैं कि पत्थर वृत्तीय पथ के अनुदिश गति कर रहा है। इस गति में पत्थर की आपके हाथ से दूरी समान रहती है। इस प्रकार की गति को वर्तुल गति कहते हैं। बिजली के पंखे की पंखुड़ियों पर अंकित किसी चिन्ह की गति, किसी घड़ी के सेकंड की सुई की गति वर्तुल गति के एग्जाम्पल है, उदाहरण है। बिजली का पंखा अथवा घड़ी स्वयं एक स्थान से दूसरे स्थान तक गति नहीं कर रहे, परंतु पंखे की पंखुड़ी घूर्णन करती है तथा ऐसा ही घड़ी की सुइयां भी करते हैं। यदि हम पंखे की पंखुड़ियां अथवा घड़ी की सुइयों पर कहीं किसी प्रकार का कोई चिन्ह अंकित कर दे तो घूर्णन करते समय भी पंखे अथवा घड़ी के केंद्र से इस चिन्ह की दूरी समान रहेगी। कुछ प्रकरणों में कोई वस्तु एक निश्चित समय अंतराल के बाद अपनी गति का दोहराता है। इस प्रकार की गति को आवृत्ति गति कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? आवृत्ति गति बोलते हैं। डोरी से बंधा हुआ वही पत्थर लीजिए। अब डोरी को अपने हाथ में थामिए तथा पत्थर को डोरी से लटकने दीजिए। यह एक लोलक है। दूसरे हाथ से पत्थर को एक तरफ खींचिए और फिर स्वतंत्र गति के करने के लिए छोड़ दीजिए। लोलक की यह गति आवृत्ति गति का एक एग्जाम्पल है, उदाहरण है। वृक्ष की शाखाओं का इधर उधर लहराना, झूला झूलते बच्चे की गति, सितार की डोरियों की गति, बजते समय ढोलों अथवा तबलों की झिल्ली की गति, ये सभी आवृत्ति गति के उदाहरण हैं जिनमें वस्तु एक निश्चित समय अंतराल के बाद अपनी गति को रिपीट करती है, दोहराती है। तो आवृत्ति गति का एक एग्जाम्पल जिसमें सिलाई की मशीन का परीक्षण कीजिए।
पहला पॉइंट है, सिलाई मशीन अपनी इसी अवस्थिति पर रहती है जबकि उसका पहिया वर्तुल गति में रहता है। तो सिलाई मशीन क्या होती है, अवस्थिति में यानी अपनी एक जगह पर रहती है, लेकिन जो सिलाई मशीन का जो पहिया होता है वो क्या होता है, वो मूवमेंट करता है, वो घूमता रहता है। दूसरा पॉइंट है, इसमें एक सुई भी होती है जो जब तक पहिया घूर्णन करता है तब तक निरंतर ऊपर नीचे गति करता रहती है। यह सुई आवर्ती गति, तो ये सुई क्या कहलाती है, आवर्ती गति आपकी कहलाती है। चल आगे एक और एग्जांपल लेते हैं। फर्श पर लुढ़कती किसी गेंद की गति का ध्यानपूर्वक आपको परीक्षण करना है। जैसे आप गेंद खेलते भी हो तो फर्श पर आपको जो गेंद है वो आपको लुढ़कानी है, गिरनी है। तो यहाँ गेंद किसी फर्श पर लुढ़कती और घूर्णन करती हुई वो आगे की ओर गति करती है। इस प्रकार गेंद सरल रेखीय गति के साथ साथ घूर्णन गति भी करती है। तो क्या करते हैं, वो घूर्णन गति भी साथ साथ करती है। फिर आपका अगला पॉइंट गति। गति किसे कहते हैं, गति क्या है, समय के साथ स्थिति में परिवर्तन को गति कहते हैं। यानी समय के साथ जो स्थिति है, सिचुएशन जो होती है, उसमें जो चेंज आता है उसी को गति बोलते हैं। स्थिति में हुए इस परिवर्तन को हम दूरी मापन द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। नोट, चलिए इसमें हमने क्या क्या पढ़ा, तो इसमें क्या, इससे जो चैप्टर हमने पढ़ा, इसमें जो चैप्टर था गति एवं दूरियों का मापन, इससे हमें जानकारी मिलती है कि कोई वस्तु कितनी धीमी अथवा तीव्र गति कर रही है। फर्श पर घोंघे का रेंगना, तितली का एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर मंडराना, नदी का प्रवाहित होना, वायुयान का वायु में ऊंचाइयों पर उड़ना, पृथ्वी के प्रति चंद्रमा द्वारा गति करना, हमारे शरीर में रुधिर का परिसंचरण आदि सभी उदाहरण हमारे चारों ओर अनेक स्थानों पर होने वाली गतियों को दर्शाते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारा चैप्टर टेन था। दस चैप्टर अब हम डिस्कस कर चुके हैं। अगले दिन यानी नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट चैप्टर अपना डिस्कस करेंगे। एक दिन में हम पूरा पूरा अपना एक चैप्टर खत्म करते चल रहे हैं। इंपॉर्टेंट आपके लिए जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं वो सभी पॉइंट आपको समझाए जा रहे हैं विद फिगर, यानी जहां पर आपको फिगर की जरूरत है वो फिगर भी आपको साथ साथ समझाई जाती है। उसे दिखाकर यानी फिगर को दिखाकर फिगर में से आपको जो इंपॉर्टेंट होता है वो सभी समझाकर आपको जो चैप्टर है वो करवाया जा रहा है, जिससे आपका जो एग्जाम है, एग्जाम की जो तैयारी आप बेहतर तरीके से अपनी कर सके। चलिए, जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.